कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। इस बात अपने देश की में हमेशा हमारा मुद्दा बहुत अहम होता है और इस कार्यक्रम के माध्यम से हम समस्याएं भी उठाते हैं, समाधान की बात भी करते हैं, विकल्प की बात भी करते हैं, माध्यम की बात करते हैं, योजनाओं की बात करते हैं, क्रियान्वयन की बात करते हैं, दर्द की बात करते हैं, प्रशंसा की बात करते हैं, अनुमान की बात करते हैं और दूरदर्शिता की बात करते हैं। इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारा हर प्रयास ऐसा होता है जिसका सीधा जुड़ाव आम जनता से है और जिसका नुकसान और हानि भी आम जनता को दिखाई देनी चाहिए, चाहे मुद्दा कोई भी हो। वैसे इस समय मुद्दे देश में कई हैं, पर अभी हमारा जो मुद्दा है वो शुरुआत तो उसकी पहले हुई थी, पर अब इस मुद्दा लगातार जनता के बीच बहुत फेमस हो गया, प्रसिद्ध हो गया है और धीरे धीरे अब आम जन भी इस पूरे नए मुद्दे के साथ, नई चर्चा के विषय के साथ जुड़ चुके हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं डिजिटल भारत की, डिजिटल इंडिया के नाम से। अगर इसकी शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी, जब वो पहली बार देश की सबसे बड़ी कुर्सी पर प्रधानमंत्री के रूप में बैठे थे। दो हज़ार चौदह में वो प्रधानमंत्री बने और दो हज़ार पंद्रह में एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को उन्होंने डिजिटल इंडिया की शुरुआत की। इसके पीछे भी एक कारण है कि डिजिटल इंडिया की शुरुआत क्यों की गई। भाई, अगर डिजिटल इंडिया का शुरुआती चरण माने तो केवल दो ही मुख्य जो कारण थे उसके लिए डिजिटल इंडिया की शुरुआत की। वो थी ग्रामीण इलाकों को हाई कनेक्टिविटी इंटरनेट से जोड़ना और इसके बाद डिजिटल लिटरेसी यानी आधुनिक साक्षरता को बढ़ावा देना, ऑनलाइन साक्षरता को बढ़ावा देना, इसकी शुरुआत हुई। और भारत को तकनीकी रूप से सशक्त बनाने के लिए मोदी ने डिजिटल इंडिया की शुरुआत की थी। और अगर इसकी मुख्य तीन घटक की हम बात करें तो मोदी सरकार का डिजिटल आधारभूत ढांचे का निर्माण करना, इलेक्ट्रॉनिक रूप से सभी सेवा जनता तक पहुंचाना और तीसरा मुख्य घटक था डिजिटल साक्षरता। तीन घटक हैं और चुनौतियां कई थी। चुनौतियां कई इसलिए थी क्योंकि लोग डिजिटल लेन देन को स्वीकारें कैसे, लोग डिजिटल पर भरोसा कैसे करें, लोग डिजिटल को अपनाएं कैसे और डिजिटल रूप से कैसे मजबूत बने। और मजबूती के लिए तो आपको बताया कि जिस तरह से जब एंड्रॉयड मोबाइल दो हज़ार तेरह में नवंबर में लॉन्च हुआ था। उसके बाद लॉन्च तो और पहले भी हुए थे, पर तकनीकी रूप से हम नवंबर दो हज़ार तेरह में लॉन्च हुए थे और विस्तृत रूप से इसका प्रभाव हुआ और लोगों ने जो मोबाइल हैं वो लेना शुरू किए, एंड्रॉयड मोबाइल। और एंड्रॉयड मोबाइल ही वो माध्यम था जो डिजिटल इंडिया में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता था, क्योंकि बिना एंड्रॉयड के, बिना बड़े मोबाइल के, बिना टैबलेट के आप डिजिटल इंडिया को नहीं स्वीकार कर सकते, उसका माध्यमों का उपयोग नहीं कर सकते। तो जब उसकी शुरुआत हुई, शुरुआत होने के बाद फिर इसको बढ़ावा दिया गया और तमाम बड़ी बड़ी कंपनियां आई। उसके बाद मैंने आपको बताया कि जियो ने भी बड़ी अपनी महत्वाकांक्षी योजना लॉन्च की और महीनों तक फ्री इंटरनेट, फ्री कॉलिंग जैसी तमाम व्यवस्थाएं की, जिसका यह सिला रहा कि आज जियो के सबसे ज़्यादा मोबाइल सब्सक्राइबर हैं जो कि एंड्रॉयड को उपयोग करते हैं, एंड्रॉयड फ़ोन का उपयोग करते हैं। उसके बाद अन्य सेवा प्रदाता कंपनियां हैं, पर जियो सबसे उच्चतम स्तर पर है। उसके बाद जब आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को नोटबंदी हुई थी, उसके बाद भी कहा जा रहा था कि अब जो डिजिटल लेन देन है उसको करना बहुत जरूरी है। चाहे हम अपने क्रेडिट कार्ड का उपयोग तो पहले करते थे, ए टी एम कार्ड का उपयोग भी पहले करते थे और पैसा निकालते थे बैंक में क्योंकि ए टी एम से, पर डिजिटल उपयोग मोबाइल का हम नहीं कर पाते थे। Online system, online transaction, online व्यवस्थाएं, ऑनलाइन शिक्षा, ऑनलाइन खरीदी खरीद और ऑनलाइन विक्रय, और तमाम बड़ी कंपनियां इस उद्योग में आई। उसके बाद जब ऑनलाइन व्यापार चर्चा में आया तो बड़ी बड़ी कंपनियां इस ऑनलाइन व्यवसाय में आई, जैसे फ्लिपकार्ट है, अमेजॉन है, मीशो है और तमाम बड़ी कंपनियां इस ऑनलाइन व्यवसाय में आई। और जो खुदरा व्यापारी थे उनका कहना था कि इन कंपनियों के आने के बाद से लगातार हम घाटे में हैं, क्योंकि कम कीमत पर तमाम ऑफर्स के साथ सामान देती हैं और जिससे कि आम जनता इनकी तरफ आकर्षित होती है। हमारे जो कस्टमर हैं, हमारे जो उपभोक्ता हैं, वो इनकी तरफ आकर्षित होते हैं और हम नुकसान में हैं। तमाम विरोध हुआ, तमाम ज्ञापन दिए गए, पर उसके बाद बावजूद भी इन कंपनियों से लोगों का जुड़ाव बना रहा। सरकार भी देख रही थी क्योंकि यहाँ पर ऑनलाइन व्यवस्थाएं थी, यहाँ पर ट्रांजैक्शन ऑनलाइन था, यहाँ डिलीवरी आपके डोर स्टेप तक थी और तमाम तरह की सुविधाएं थी, ऑफर्स थे जो कि आम उपभोक्ता को बड़े लुभा रहे थे और आम उपभोक्ता इससे जुड़ गए। और हम देखेंगे लगातार बड़ी बड़ी कंपनियां भी अब मोबाइल ऐप के माध्यम से आ रही हैं।
और तमाम तरह के ऐप इस समय मोबाइल में आपको मिलेंगे। शॉपिंग करने के ऐप मिलेंगे, जानकारी के ऐप मिलेंगे, सूचना के ऐप मिलेंगे, शिकायत के ऐप मिलेंगे, स्वच्छता के ऐप मिलेंगे और साक्षरता के ऐप भी मिलेंगे। तमाम बड़ी कंपनियां, बायजू जैसी बड़ी कंपनियां साक्षरता के रूप में एक ऐप के रूप में आपको पढ़ा रही हैं, डिजिटली पढ़ा रही हैं, ऑनलाइन पढ़ा रही हैं। और यहां तक कि जब कोरोना महामारी देश में आई उसके बाद तो बच्चों की शिक्षा ही ऑनलाइन हुई है। क्लासें ऑनलाइन होती थी, होमवर्क ऑनलाइन होता था, क्लास वर्क ऑनलाइन होता था और साथ ही साथ जो सेवाकर्मी होते थे, जो प्राइवेट नौकरी के जो लोग जो काम करते थे, वो आमजन भी ऑनलाइन के माध्यम से अपनी नौकरी करते रहे घर बैठे, और उन्होंने इस दौरान अपने परिवार को चलाया, अपनी जीविका चलाई। और तब मालूम पड़ा कि जो डिजिटल व्यवस्थाएं हैं ये हमारे जीवन का अहम अंग बन चुकी है और लोगों ने जाना कि किस तरह से हम ऑनलाइन काम करके भी अपनी जीविका चला सकते हैं। कंपनियों ने कहा कि आपको आने की जरूरत नहीं है, अगर आप बेंगलोर में पोस्टेड हैं, बेंगलोर में नौकरी करते हैं और अगर आपका घर लखनऊ में है तो अगर लखनऊ में से भी ऑनलाइन काम कर सकते हैं और, और जो कंपनी है वो आपको तनख्वाह देती रहेगी। इस तरह व्यवस्था रही। हाँ, जहाँ पर फिजिकल काम की बात है, जहाँ पर फिजिकली ही काम करना पड़ेगा, स्किल्ड लोग चाहिए फिजिकली काम करने के लिए, वहाँ व्यवस्था अलग है। जहाँ पर आप ऑनलाइन काम नहीं कर सकते, कोई फैक्ट्री हो गई वहाँ पर तो फिजिकल जाना ही पड़ेगा। पर जहाँ पर ऑनलाइन काम की व्यवस्था है वहाँ पर ऑनलाइन काम किया गया और तमाम बड़ी कंपनियां हैं इस मामले में आगे रही, खास तौर से I T sector की कंपनियां, यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कंपनियां, बड़ी बड़ी कंपनियां। और उन्होंने अपने जो कर्मचारी हैं उनको कहा कि आप आराम से घर से काम करिए और आपको यहाँ पर हम तनख्वाह देते रहेंगे, आपको यहाँ पर आने की जरूरत नहीं है। जिंदगी बचानी है कि कोरोना के समय सबसे बड़ी जो एक महत्वाकांक्षा थी, सबसे बड़ी एक इच्छा थी और सबसे बड़ा एक उद्देश्य था, वो था अपनी और अपने लोगों की जिंदगी को बचाना। और भारत एक ऐसा देश है जहां पर हर एक इंसान को अपना ही माना जाता है। अगर पड़ोस में भी किसी की मृत्यु होती है किसी बीमारी से तो दुख और दर्द सबको होता है। और ग्रामीण भारत की अगर हम बात करें तो वहां पर तो अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो पूरा गांव में इस बात का शोक मनाया जाता है। तो निश्चित रूप से जहां पर हृदय से लोग सोचते हैं, हृदय की बात होती है, सहानुभूति की बात होती है, अपनेपन की बात होती है, सौहार्द की बात होती है, वहां पर लोगों को बड़ा कष्ट होता है जब किसी की आकस्मिक मृत्यु होती है। और कोरोना के समय तो कितनों ने अपनों को खोया है, ये सब जग जाहिर है, सबको पता है। बहुत कम परिवार ऐसे होंगे जहां पर किसी भी उनके कुटुंब में किसी की मृत्यु ना हुई हो। बड़ी बीमारी थी, वैश्विक बीमारी थी और लोगों का नुकसान बहुत ज्यादा हुआ। पर कोरोना के समय जिस तरह से डिजिटल इंडिया आगे बढ़ा, लेन देन आगे बढ़ा, काम आगे बढ़ा, उसके बाद से डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की एक लहर सी आ गई।
चाहे स्वच्छता का ऐप मान लें, चाहे साक्षरता का ऐप मान लें, बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट भी ऑनलाइन बच्चों को पढ़ा रहे थे, शिक्षा दे रहे थे, बड़े बड़े कॉलेज ऑनलाइन पढ़ा रहे थे, शिक्षा दे रहे थे। और साथ ही साथ तमाम बड़ी योजनाएं हैं जो डिजिटल रूप से अब लोगों तक पहुंच रही हैं। चाहे हम राशन व्यवस्था की बात कर लें, चाहे पात्रता की बात कर लें, चाहे हम बीमा योजना की बात कर लें, चाहे हम किसान निधि की बात कर लें, तमाम व्यवस्थाएं सरकार की अब इंटरनेट के माध्यम से, कनेक्टिविटी के माध्यम से, ऐप के माध्यम से, प्लेटफॉर्म के माध्यम से, पोर्टल के माध्यम से आम जनता तक पहुंच रही हैं। और साथ ही साथ शिकायत का जो दौर है वो भी लगातार जारी है। तमाम ऐसे जो सारी सरकारें हैं उन्होंने अपने ऐप लॉन्च कर रखे हैं शिकायत के लिए, व्यवस्था के लिए, खरीद के लिए, विक्रय के लिए। और साथ ही साथ जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं, मैंने आपको बताया फ्लिपकार्ट हो गई, वीमार्ट हो गई, अमेजोन जैसी कंपनियां हो गई, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, मीशो हो गई, मायरा हो गई, तमाम बड़ी कंपनियां हैं, ये भी अपने लोगों को एक ऐप के माध्यम से जुड़वाते हैं, सेवा देते हैं, ऑफर देते हैं, उसका लाभ देते हैं और लगातार लोग इनसे जुड़ते चले जाते हैं। और जिस तरह से आज के समय में डिजिटल लेन देन हो रहा है वो सकारात्मक बात है, पर लेन देन में भी एक विसंगति ये है कि पारदर्शिता और निजता का ध्यान भी हम नहीं रख पा रहे हैं, क्योंकि मोबाइल ऐप में तमाम ऐसी चीजें होती हैं जिसमें चीजें आती हैं और अगर आप उसको अलाउ करते हैं तो आपकी कुछ निजी चीजें, चाहे फोटो हो, वीडियो हो, वो भी वो ऐप शेयर करने लगता है और यहाँ पर आपकी निजता का उल्लंघन होता है। क्योंकि हर आप कोई भी आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो उसमें वो आपके फोटो को, आपके शेयरिंग को, आपके लोकेशन को, आपके कॉन्टैक्ट को मांगेगा और वहां पर अगर उस ऐप को आपको डाउनलोड करना है तो आप उसको डिनाई नहीं कर सकते, आपको उसको अलाउ करना पड़ेगा और यहीं पर आपकी निजता का पूरी तरह से उल्लंघन हो जाता है। और इस तरफ हमको ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपकी निजता का उल्लंघन ना हो तो आपको ऐसे ऐपों को डाउनलोड करने से बचना पड़ेगा। पर पर ऐसी भी उम्मीद कम है, क्योंकि जितने भी अमूमन जितने भी आ रहे हैं जो ऐप आते हैं मोबाइल ऐप, सब में यही व्यवस्था की गई है। तो हम हाईटेक तो हो रहे हैं, पर पारदर्शिता और निजता का दिक्कत भी है, समस्या भी है। पारदर्शिता, लेन देन हो जाता है, पता नहीं चल पाता। अगर छोटा भी लेन देन आपने किया है और अगर वो गलत नंबर पर चला गया तो फिर वापसी की उम्मीद कम से कम। डिजिटल हम बन तो रहे हैं, तकनीकी रूप से मजबूत हो रहे हैं, डिजिटल इंडिया आगे बढ़ रहा है, तकनीकी रूप से आगे बढ़ रहे हैं, पर तमाम ऐसे चरण हैं, ऐसे स्तर हैं जिन पर काम होना बहुत आवश्यक है। जब तक हम उन पर काम नहीं करेंगे तमाम चीज़ें हमको नुकसान देती रहेंगी। आज समय में आप देखते हैं किस तरह से साइबर फ्रॉड बढ़ रहा है, साइबर फ्रॉड बढ़ रहा है कि पैसे गायब हो जाते हैं, क्रेडिट कार्ड से पैसे निकाल लिए जाते हैं, बैंक खाते से पैसे पैसे गायब हो जाते हैं, कंपनियां गायब कर देती हैं। तो ये जो व्यवस्था है इस पर भी काम करना होगा और किस तरह से हम ऑनलाइन अपने आप को निजता में रख सकते हैं और पूरी पारदर्शिता के साथ आपका पेमेंट हो। तमाम सेवा प्रदाता कंपनियां हैं जो कि ऑनलाइन ट्रांसफर करा रही हैं, भीम ऐप हो गया, गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, रुपए हो गए, सरकारी भी हैं, प्राइवेट भी हैं, कहा जा रहा है एयरटेल पेमेंट बैंक भी हो गया। तो तमाम तरह की व्यवस्था है जो डिजिटल लेन देन को बढ़ावा दे रही हैं। पर कहीं ना कहीं ये लोग पारदर्शिता की बात करते हैं, निजता की बात पर करते हैं, पर यहाँ पर मोबाइल ऐप के माध्यम से वहाँ पर भी आपकी निजता और पारदर्शिता में सेंध लगाई जा रही है कि पारदर्शी भी नहीं है और निजता का उल्लंघन तो हो रहा है। मैंने आपको स्पष्ट रूप से बताया, जब आप कोई भी मोबाइल ऐप डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, तो वहाँ पर आपको डिनाई अलाउ का ऑप्शन आएगा और बिना अलाउ के आप वो मोबाइल ऐप को इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर एक विसंगति ये भी है कि अगर हम किसी सरकारी व्यवस्था पर चीज़ें लाते हैं तो आपको व्यवस्थाएं देखनी पड़ेंगी, क्योंकि अगर आप उस व्यवस्थाओं को नहीं देखेंगे तो आपको समझना पड़ेगा किस तरह से आप उस चीज़ को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप उस चीज़ को बेहतर नहीं करेंगे तो आपको वहाँ पर सोचना पड़ेगा और सोचने के लिए आपको व्यवस्था देखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आपको एक विसंगति तय करनी है, अगर आपको उस विसंगति से बाहर निकलना है तो आपको कुछ बेहतर काम करने होंगे। और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर अपने आप से हो रहा छल को रोकने के लिए आपको तकनीकी रूप से मजबूत बनना पड़ेगा। तकनीकी रूप से मजबूत बनने के लिए आपको प्रयास भी करने पड़ेंगे और साथ ही साथ सारी व्यवस्थाओं को समझना भी पड़ेगा। अल्प ज्ञान डिजिटल लेन देन में बहुत नुकसान करता है। अल्प ज्ञान तमाम माध्यम में नुकसान करता है। आप में लगातार देखते हैं कि तमाम तरह की जो सरकारी ऐप हैं, चाहे स्वच्छता का ऐप हो, चाहे स्वास्थ्य का ऐप हो, चाहे मेडिकल का ऐप हो, चाहे बीमा का ऐप हो और चाहे समस्या का ऐप हो, तमाम तरह के ऐप बनाए जाते हैं जिन पर शिकायत दर्ज होती है। पर उन पर अगर निस्तारण की बात करें तो कुछ निस्तारण ऐसे पाए जाते हैं जिनमें लिख दिया जाता है कि आपका काम आपकी समस्या का निस्तारण कर दिया गया, पर समस्या आपकी जस की तस बनी रहती है और जिम्मेदार उस तरफ कोई ध्यान नहीं देते हैं और एक आंकड़ा सरकार का जाता रहता है कि आपकी समस्या का समाधान हो गया और इस ऐप में इतनी समस्या आई थी और इतनी समस्या का यहाँ पर पूरी तरह से समाधान कर दिया गया। पर जो वास्तविकता होती है वो आम जनता जानती है और जो भुक्तभोगी जानता है कि उसके साथ छल हुआ है, उसके नाम पर रजिस्टर की गई समस्या को केवल उस ऐप में, उस पोर्टल में दिखाया गया है कि आपकी समस्या का हल हो गया है, पर समस्या का हल नहीं होता है। और ये व्यवस्था सब जगह है, ये गलतियां सब जगह हो रही हैं और ये छल सब जगह किया जा रहा है, मेरा ऐसा मानना है। क्योंकि कई मामले ऐसे आते हैं जिनमें कहा जाता है कि हमने शिकायत दर्ज कराई थी पर उसका समाधान नहीं हुआ। मैं सभी मामलों की तो नहीं कहूंगा, क्योंकि अधिकांश मामले हल कर दिए जाते हैं, पर कुछ जिम्मेदार ऐसे भी होते हैं कि उस पर गलत सूचना भर देते हैं कि इनकी समस्या का समाधान कर दिया गया है, और जो व्यक्ति होता है जो समस्या को भेजता है पोर्टल पे, उसको रजिस्टर्ड करता है, वो अपने आप को ठगा सा महसूस करता है। तो मोदी सरकार लगातार डिजिटल साक्षरता पर जोर दे रही है और प्रयास कर रही है कि बेहतर तरीके से कैसे और चीजें आगे बढ़ें, ग्रामीण क्षेत्र में किस तरह से कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए, वाईफाई बढ़ाया जाए और जो ग्रामीण इलाका है उनको डिजिटल इंडिया की सोच से उनको अवगत कराया जाए कि किस तरह से हम अपनी सारी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, किस तरह हम अपनी फसल को ऑनलाइन बेच सकते हैं, किस तरह हम अपने उत्पादों को पूरे विश्व में बेच सकते हैं। और ई कॉमर्स कंपनियां इसमें लगातार आपको सहयोग भी कर रही हैं। तो यहाँ पर आपको अपने लोगों को पूरी तरह से इस मामले से, इन जानकारी से अवगत कराना बहुत आवश्यक होता है। और मेरा मानना यह है कि अभी भी बहुत सारे लोग अभी भी ग्रामीण प्रतिभा, ग्रामीण उत्पाद आदमी की आम पहुंच से बाहर हैं और इन उत्पादों को वैश्विक रूप से आगे लाने के लिए आपको व्यवस्था देखनी पड़ेगी। आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ग्रामीण इससे अवगत हो, आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ग्रामीण इस पर अपना रजिस्ट्रेशन कराएं और अपने उत्पादों को वैश्विक रूप से बेच सकें, जिस पर उनके लिए कोई टैक्स न लगे और निर्बाध रूप से उनके उत्पाद आम जनता तक पहुंच सके। तो ग्रामीण की ग्रामीणों की जो रूरल भारत है, वो भारत जो हमारा गांव में बसता है, वो भारत जो हमारा आगे बढ़ाता है, वो भारत जो हमारा अपना भारत है, उस भारत को अगर आगे बढ़ाना है तो निश्चित रूप से उनको डिजिटल रूप से, तकनीकी रूप से उनको मजबूत बनाना बहुत आवश्यक है। और ये तभी बनेगा जब आप बेहतर काम करेंगे, ये तभी बनेगा जब आप बेहतर प्रचार माध्यम से ग्रामीणों को तकनीकी रूप से मजबूत करेंगे। और इसलिए ये, ये सरकार की भी नीति होनी चाहिए, ये अधिकारियों की भी नीति होनी चाहिए और ये कंपनियों की नीति भी होनी चाहिए, सेवा प्रदाता कंपनियों की, कि आपको अगर बेहतर करना है तो आपको अपने डिजिटाइजेशन का, अपने तकनीकीकरण का जो प्रचार है वो सरल माध्यम में आम जनता तक पहुंचाना पड़ेगा। चाहे मोबाइल ऐप हो, चाहे चाहे ई कॉमर्स हो, चाहे व्यवस्थाएं हो, चाहे सेवा प्रदाता हो, चाहे बिक्री हो और चाहे खरीद हो, और चाहे लेन देन हो, चाहे घूमने की बात हो, चाहे पर्यटन की बात हो, और चाहे स्वच्छता की बात हो, चाहे साक्षरता की बात हो, आपको हर एक बात की जानकारी ग्रामीण भारत को, आधुनिक भारत को और आने वाले भारत को देना बहुत आवश्यक है। क्योंकि डिजिटल इंडिया का जो सपना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देखा है, उसको अगर हमको आगे बढ़ाना है उसके लिए तमाम प्रयास करने पड़ेंगे और साथ ही साथ ग्रामीण भारत को इसमें पूरी तरह से जोड़ना होगा, उनको बताना होगा कैसे ये डिजिटल इंडिया आपके लिए बेहतर है, आप अपने उत्पादों को सक्षम रूप से और बैठ सकते हैं। और साथ ही साथ अभी गाँव में जिस तरह से कनेक्टिविटी हो रही है, वाईफाई की व्यवस्था लगाई जा रही है, अगर हम बात करें जगह जगह जन सुविधा केंद्र भी खोले जा रहे हैं, जन औषधि केंद्र भी खोले जा रहे हैं और फ्री वाईफाई की सुविधा भी गाँव में दी जा रही है। अभी आपने देखा जिस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार ने फ्री वाईफाई की सुविधा गाँव में शुरुआत करने जा रही है। और साथ ही साथ आपने देखा है कि जो ग्राम जो पंचायतें वहाँ पर ग्राम सचिवालय वहाँ पर ग्राम सचिवालय बनाए जा रहे हैं और वहाँ पर उनको सभी ग्राम सचिवालय में वहाँ पर इंटरनेट रहेगा, वाईफाई रहेगा और साथ ही साथ वहाँ पर हर व्यवस्था, चाहे वो वीडियो हो चाहे वो सबके लिए अपना कक्ष रहेगा और वो तकरीब और, और साथ ही साथ उन सभी ग्र, ग्र, जो ग्राम पंचायत है, ग्राम सचिवालय हैं जिसकी शुरुआत हो चुकी है, बहुत सारे गाँवों में ग्राम सचिवालय बन चुके हैं। क्योंकि सचिवालय एक राजधानी में होता है, वो सचिवालय से गांव सचिवालय को जोड़कर जिस तरह से तकनीकी रूप से एक चेन बनानी है जिससे आम जनता, जो गांव की गांव की जनता, जो ग्राम ग्राम ग्रामीण भारत है, वो भी निश्चित रूप से राजधानी जुड़ सके, एक उनका जो सिस्टम है वो पता चल सके और साथ ही साथ कनेक्टिविटी रहे, पता रहे कि कौन कौन सी योजनाएं सरकार दे रही है, उसका हमको किस तरह लाभ उठाना है, उसमें किस तरह हमको अपनी भूमिका निभाना है। क्योंकि जब भूमिका निभाई जाएगी तभी भारत विश्व गुरु बनने का सपना जो देख रहा है उसको पूरा कर सकेगा। तो डिजिटल इंडिया का जो सपना है वो सपना बहुत बड़ा है, उसमें अभी तकनीकी रूप से तमाम कठोर कदम भी उठाने हैं, पारदर्शिता को लेकर, निजता को लेकर, और साथ ही साथ उसको एक प्रचार के माध्यम से आम जनता तक पहुंचाना बहुत जरूरी है कि जब तक हम एक प्रचार के माध्यम से आम जनता तक नहीं पहुंचाएंगे, वो इलाके तक, वो तब तक नहीं पहुंचाएंगे जहां पर अब तक इसकी पहुंच नहीं है, तब तक हम डिजिटल इंडिया का जो सपना है वो साकार नहीं हो सकेगा। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।